आज के इस वीडियो में हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी की मदद से इस तरह का सॉन्ग बनाना सीखेंगे।
जिंदगी की राहों में चलते चलते, ख्वाबों के परवाने चलते चलते।
तो इस तरह के गाने को पूरी तरह से एआई की मदद से बनाने के लिए आपको ज़रूरत होगी गाने की Lyrics की। वैसे अगर आप गाने की Lyrics लिखना जानते हो तो आप खुद का Lyrics लिख सकते हो, लेकिन मैं Lyrics लिखने के लिए चैट जीपीटी का यूज़ करूँगा। तो चैट जीपीटी से Lyrics लिखवाने के लिए हम जाएंगे chat dot open A I dot com की इस वेबसाइट पर। इसके बाद यहाँ हम अपने Lyrics के लिए प्रॉम्प्ट लिखेंगे, जिस तरह का Lyrics हम लिखवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं फटाफट से एक प्रॉम्प्ट लिखता हूँ, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि मैंने प्रॉम्प्ट में क्या लिखा है। तो यहाँ पर मैंने एक प्रॉम्प्ट लिखा है जिसमें मैंने इसे बताया हुआ है कि मुझे ज़िंदगी के बारे में एक सॉन्ग लिख कर देना है जो कि इंस्पिरेशनल हो और Lyrics 18 से 60 साल के सभी लोगों के लिए रिलायबल होना चाहिए। और मुझे ये सॉन्ग मेलोडियस भी चाहिए जिसमें वर्सेस भी हो और कॉरस वाला सेक्शन भी हो और Lyrics का जो स्टाइल है वो गुलजार जी के स्टाइल में ये Lyrics होना चाहिए। तो ये मैंने प्रॉम्प्ट लिखा है और ये मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये प्रॉम्प्ट लिख कर दे दूंगा, जहाँ से आप इसे कॉपी पेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर बस हमें अब एंटर करना है। अब यहाँ पर हमारे पास सॉन्ग का Lyrics आ गया है जिसमें वर्सेस है, कॉरस है, ब्रिज भी है और आउटरो भी है। तो चलिए इस Lyrics को पढ़कर देखते हैं। तो Lyrics है, ज़िंदगी एक सफ़र रंगों से भरा, कभी हंसी कभी आंसू, हर मोड़ पे जादू, सुबह के उजालों में खिलते अरमान है। तो इस तरह से इसने यहाँ पर पूरे गाने के Lyrics को मेरे लिए यहाँ पर लिख कर दे दिया है। तो हम इस पूरे गाने के Lyrics को यहाँ से क्लिक करके कॉपी कर लेंगे, क्योंकि ये Lyrics अभी मुझे थोड़ी देर में चाहिए होंगे। इसके बाद अब मुझे इस Lyrics से वोकल जनरेट करना है और उसके साथ म्यूजिक को भी ऐड करना है और फिर म्यूजिक और वोकल्स को रिमिक्स करके एक अच्छा सा सॉन्ग बनाना है। इसके लिए हम एक एआई टूल का यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है suno ai. इसके लिए हम suno ai की इस वेबसाइट पर जाएंगे। वैसे इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अब इस वेबसाइट पर यहाँ पर आप देख सकते हो कि कई सारे लोगों ने यहाँ पर अपने गाने पहले से बनाकर रखे हुए हैं। तो जैसे कि मैं आपको यहाँ से कोई एक गाना यहाँ पर क्लिक करके प्ले करके सुना देता हूँ।
They thought music was an art reserved for few, a higher.
तो इस गाने को बनाने के लिए इस प्रॉम्प्ट का यूज़ किया गया है और यहाँ पर इस गाने के Lyrics कुछ इस तरह से यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो चलिए अब हम अपने खुद का सॉन्ग बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ से क्रिएट बटन पर क्लिक करना है, जिसके बाद अगर आपने पहले से साइन अप नहीं किया होगा इस वेबसाइट पे तो आपके सामने साइन अप का पॉपअप आ जाएगा, जिसमें आपको साइन अप कर लेना है अपने गूगल अकाउंट की मदद से। अब आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुल कर आएगा, जिसमें यहाँ पर मेरे पास पहले से जनरेटेड कुछ सॉन्ग की लिस्ट है जिसे मैंने पहले ही जनरेट किया हुआ था। नया सॉन्ग बनाने के लिए आपको जाना है यहाँ इस क्रिएट ऑप्शन पर। तो अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। तो यहाँ पर हमने पहले से एक Lyrics को जनरेट करके रख लिया है। तो अपने Lyrics को यूज़ करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये काम कैसे करता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिखता हूँ Old school hip hop beats. तो मैंने यहाँ पर एक सॉन्ग बनाने के लिए एक डिस्क्रिप्शन लिखा है और वर्जन में हम लेटेस्ट वर्जन को ही सिलेक्ट रखेंगे जो कि वर्जन थ्री है। बाकी चीज़ों को हम टर्न ऑफ ही रखेंगे और फिर क्रिएट बटन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर इसने मुझे इस कमांड से रिलेटेड यहाँ पर दो एआई सॉन्ग बनाकर हमें यहाँ पर दे दिए हैं और साथ में ये जो भी सॉन्ग जनरेट करता है उसके Lyrics भी आपको यहाँ पर लिख करके दे देता है। तो चलिए अब हम इसे प्ले करके देखते हैं कि कौन सा म्यूजिक किस तरह का है। तो यहाँ पर मैं पहले म्यूजिक को प्ले करता हूँ।
Get it old school to the rhythm of the street. Beats so fly, they got me moving my feet. Sample loops and
तो आपने देखा कि ये सॉन्ग इस एआई ने सिर्फ एक छोटे से कमांड से बनाया है। यहाँ पर मैंने बस एक छोटा सा कमांड लिखा और इस एआई ने कितना अच्छा गाना यहाँ पर बस कुछ ही सेकेंड्स के अंदर बना दिया। और मैं आपको बता दूं कि इस गाने में आपने जो आवाज़ सुनी वो एक एआई की आवाज़ थी और इसे किसी रियल इंसान ने नहीं गाया है। साथ में जो म्यूज़िक था वो भी एआई ने खुद ही जनरेट करी थी। तो आप समझ सकते हो कि एआई कितना एडवांस हो गया है। ये खुद से Lyrics लिख सकता है, खुद से किसी गाने को गा सकता है और म्यूजिक भी खुद से जनरेट कर सकता है। तो अब आपको इस बात का आइडिया हो गया होगा कि ये काम कैसे करता है। तो चलिए अब आपने खुद के लिखे हुए Lyrics का यहाँ पर गाना बनाते हैं। तो इसके लिए हम चलेंगे यहाँ से कस्टम मोड पर। इसके बाद यहाँ पर हमारे पास Lyrics का ऑप्शन आ जाएगा। तो इसमें आप अपना Lyrics लिखेंगे जो भी आप Lyrics लिखना चाहते हैं। जैसे कि मैंने एक Lyrics को पहले से ही चैट जीपीटी से जनरेट करवाया हुआ था और इसी Lyrics का मैं गाना बनाने वाला हूँ। इसके लिए इसे यहाँ से कॉपी करने के बाद यहाँ पर जाकर Lyrics को मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। अब स्टाइल ऑफ म्यूज़िक में जाकर यहाँ पर अपने म्यूज़िक का स्टाइल देंगे, जिस भी स्टाइल में आप इस म्यूज़िक को चाहते हैं। जैसे कि मैं गाने का स्टाइल बॉलीवुड में चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर बॉलीवुड लिखूंगा। इसके बाद नाइन्टीज़, नॉन स्टाइलिक और इसके बाद इंडिक। तो मैंने यहाँ पर चार स्टाइल दिया है, बॉलीवुड, नाइन्टीज़, नॉन स्टाइलिक और इसके बाद इंडिक, क्योंकि मुझे इसी चारों स्टाइल में इस गाने को जनरेट करवाना है। अब मैं यहाँ पर इस गाने का कोई टाइटल दे देता हूँ, जैसे कि मैं इसका टाइटल दे देता हूँ इस गाने का, ज़िंदगी एक सफ़र। ठीक है, तो यहाँ पर वर्जन में पहले से लेटेस्ट वर्जन थ्री सिलेक्टेड है, इसे हम चेंज नहीं करेंगे और यहाँ पर हम क्रिएट बटन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे गाने का Lyrics बनकर आ गया है और इसने यहाँ पर दो गाने को जनरेट किया है। तो चलिए हम पहले वाले गाने को पहले सुनकर देखते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे प्ले करता हूँ।
जिंदगी एक सफर रंगों से भरा, कभी हंसी कभी आंसू, हर मोड़ पे जुदा।
तो चलिए अब देखते हैं कि दूसरा वाला गाना इस एआई ने किस तरह से गाया है।
जिंदगी एक सफर रंगों से भरा, कभी हंसी कभी आंसू, हर मोड़ पे जुदा। सुबह।
तो अब अगर मान लो कि मैं कोई ऐड बना रहा हूँ और मुझे अपने Lyrics के ऊपर कोई गाना चाहिए तो मुझे प्रॉपर किसी सिंगर को हायर करने की जरूरत नहीं है। I can just go to AI, मैं अपने Lyrics लिख सकता हूँ और इस तरह का अपना एक खुद का सॉन्ग एआई से जनरेट करवा सकता हूँ। नाउ अगर मुझे इस गाने को डाउनलोड करना हो तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद डाउनलोड ऑप्शन के अंदर जाऊंगा और यहाँ से इस सॉन्ग को ऑडियो या फिर वीडियो फॉर्मेट में डाउनलोड मैं कर सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर ऑडियो पर क्लिक करके इस गाने को अपने पीसी में ऑडियो फॉर्मेट में डाउनलोड कर रहा हूँ। अब आपका सबसे बड़ा सवाल होगा कि क्या ये फ्री है या फिर पेड। तो इसके लिए हम यहाँ से प्राइसिंग सेक्शन में चलते हैं।
तो यहाँ पर आपके सामने सबसे पहले फ्री प्लान देखने को मिलता है और इसके अंदर आपको 50 क्रेडिट हर रोज़ मिलेंगे, यानी कि आप हर रोज़ 10 नए गाने बिल्कुल फ्री में बना सकते हो। इसमें जो गाने आप बनाएंगे वो नॉन कमर्शियल होंगे, यानी कि पर्सनली आप इस यहाँ से बनाए हुए गाने को यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप उसे कमर्शियली कहीं पर यूज़ नहीं कर सकते हो। इसके बाद आप अगर आठ डॉलर वाला प्लान लेते हैं तो इसमें आपको 2500 क्रेडिट, यानी कि इसके अंदर आप 500 गाने हर महीने के अंदर बना सकते हो और चौबीस डॉलर वाले प्लान के साथ आप 2000 गाने हर महीने बना सकते हो। वहीं अगर आप यहाँ से बनाए हुए गाने को अपने मोनिटाइज यूट्यूब चैनल के लिए यूज़ करना चाहते हो तो इसके लिए आपको प्रो या फिर प्रीमियर प्लान लेना ही पड़ेगा। लेकिन अगर आप पर्सनली आपको ये सॉन्ग बनवाना चाहते हो तो आप फ्री प्लान के साथ भी 10 नए गाने हर रोज़ बना सकते हो। तो इस तरह से आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का यूज़ करके अपने खुद का सॉन्ग बनवा सकते हो। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिए और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब भी कर देना और इस वीडियो को हो सके तो कुछ लोगों के साथ शेयर भी जरूर करना। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।